दोस्तों कैसे हो, आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास 10th का pairs of linear equation in the two variables। ये जो हमारा है 3.5 एक्सरसाइज, ये जो है इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम इसमें जो है मल्टीप्लिकेशन मेथड करने जा रहे हैं, यानी ब्रज खंड विधि। ठीक है, ये मेथड जो है थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, और ये आसान भी है, अगर आप करोगे तो अच्छा रहेगा। ठीक है, लेकिन इसको करना और सीखना जरूरी होगा। देखिए ये जो है एक मेथड है, ठीक है, इससे पहले आप चाहो तो इसको एलिमिनेशन मेथड से, सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर सकते हो, लेकिन क्योंकि मेथड है इसलिए बताना मेरा फ़र्ज़ बन जाता है। ठीक है, लेकिन सवाल करने से पहले एक बात जो हमेशा मैं कहता हूँ ज़रूर कीजिएगा कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि एक भी क्वेश्चन इसमें से मिस कर जाइएगा तो शायद क्या पता एग्जाम में वही क्वेश्चन आ जाए जो आपने मिस किया है, तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, आप नुकसान में रहोगे। ठीक है, शेयर करो, सब्सक्राइब करो या लाइक करो, ये तो आपकी मर्जी है, क्योंकि मर्जी ज़बरदस्ती थोपी नहीं जाती है, लेकिन सब्सक्राइब करना आपके हित में है, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी जो है वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, और जब एग्जाम रहेगा तो मैं उसमें इंपॉर्टेंट वीडियो डालूंगा जो आपको एग्जाम में आएगा क्वेश्चन। तो चलिए, अपना भलाई आपको सोचना है और मेरा कर्तव्य मैंने अपना करना है। चलिए हम पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है which of the following pair of linear equation has a unique solution, no solutions and infinitely many solution. In case there is a unique solution find their using of multiplication method. अगर unique solution है तो आपको इसमें x and y की वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है इसमें। ये जो मेथड हमारा है क्या है, यह है मल्टीप्लिकेशन मेथड। इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, ब्रजखंड विधि, ब्रजखंड विधि कहते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन जो है x minus 3y, ठीक है, और कितना है -3 = 0। और दूसरा क्या है इसका दूसरा पार्ट क्या है, 3x minus 9y, ठीक है, -2 = 0। अब देखिए क्योंकि हम ब्रजखंड विधि करने जा रहे हैं तो इसके मेथड जो है, इसका फार्मूला भी आपके NCERT book में दिया हुआ है। ठीक है, इसका NCERT book में जब आप देखोगे ना तो इसका जो फार्मूला है कुछ इस प्रकार से होगा। ठीक है, यहाँ पर दिया होगा x, ठीक है, यहाँ दिया होगा y और यहाँ दिया होगा 1 के लिए। ठीक है, तो ये ऐसे दिया होता है। ठीक है, तो इसमें जो होता है आपको इसमें ये ए होता है, ठीक है, उसी तरह से ये b होता है, c, इस तरह से दिया जाता है। तो इसमें आपका जो सवाल बनता है पहले b1, ठीक है, माइनस c, यहाँ पर b1, फिर होगा c, c यहाँ पर आएगा c2, फिर माइनस b, ठीक है, b2 c1। तो उसी में y का क्या हो जाएगा, y का भी ऐसे होगा c1 a2 minus c2 a1, ठीक है। उसी तरह से जो हमारा a के लिए होगा 1 के लिए वो होगा a1 b2 minus जो है a2 b1। तो आप समझ रहे हो कि a1 b2 ये क्या मैं लिख दिया, लेकिन ये फार्मूला है, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन मेथड का यानी ब्रजखंड विधि का। लेकिन मैं अगर सिंपल मेथड, क्योंकि आपको पता है कि मैं सिंपल मेथड ही पसंद करता हूँ, तो ये मेथड तो है, इसको मैं सिंपल करने की कोशिश करता हूँ कि मैं कैसे कर सकता हूँ ईजिली। देखिए इसमें सिंपल सी बात है, अगर ये x है, ठीक है, अगर आपको x को एलिमिनेट करना है तो x को आप क्या कीजिए, बंद कर दीजिए, x को आप इग्नोर कर दीजिए, ठीक है, x को इग्नोर कर दीजिए। जब आप x को इग्नोर कर दोगे तो आपको सिर्फ ये बचेगा, ये बचेगा। तो इसको सोल्यूशन कीजिए, देखिए मैं कैसे करता हूँ इसी फार्मूला बेस पे। याद रखिएगा कि x को मैंने ढक दिया है, x हमारे पास अब नहीं है, ठीक है, तो हमारे पास सिर्फ ये है। बच्चों इसमें माइनस प्लस का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। देखिए ये माइनस में है और ये माइनस में है, तो माइनस में आपस में मल्टीप्लाई कीजिएगा 3 इंटू -2, ठीक है, बीच में देखिए माइनस है ना, तो माइनस रखना है। अब इनको इनको मल्टीप्लिकेशन कीजिए तो देखिए क्या हो जाएगा, -9 इंटू -3। सवाल है ये x के लिए, ठीक है, ये x के लिए था। अगर हमने y के लिए करना है तो y के लिए करना है तो क्या करेंगे, देखिए y के लिए हमने किया, y लिख लिया, तो आप y को ढक दीजिए, अपने उंगली से क्या कीजिए, y को ढक लीजिए, और y नहीं है, इतना याद रखिए y अभी नहीं है, तो इसको साथ इसको मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा 1 इंटू -2, और इधर कितना जाएगा, माइनस तो बीच में रहेगा ही, इसको इसको कर दीजिए 3 इंटू -3। अब हमने किसके साथ करना है, इसका हमने 1 के लिए करना है, तो 1 के लिए करना है तो आपको याद रखिए कि इसको आप ढक दीजिए, ठीक है, इसको आप ढक लीजिए, सिर्फ x और y को सिर्फ रखना है। तो इसके इसको मल्टीप्लिकेशन कीजिए, माइनस कितना जाएगा 9, और यहाँ माइनस आएगा 3 3 ज़ा 9, ठीक है, तो माइनस का 9, क्योंकि 9 क्यों, क्योंकि इसके साथ इसको मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो माइनस का 9। अब देखिए सवाल क्या है, सवाल ये 2 सेकंडों का है, कोई खास नहीं है। अब देखिए ये x है, अब x के नीचे क्या हो जाएगा, इसको गुना कीजिए, ठीक है, 6 माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाता है, इधर भी माइनस, तो माइनस कितना जाएगा, 3 3 ज़ा 27, यहाँ 27 आ गया, ठीक है। यहाँ y देखिए क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा -2 प्लस 3, और यहाँ क्या आ जाएगा 1 अपॉन -9, ठीक है, प्लस 9, ठीक है। अब देखिए सवाल मैंने कहा था ना सवाल बहुत आसान हो जाता है। अब इसको माइनस कर दीजिए, कितना आएगा x upon 21, ठीक है, माइनस का, और इसका कितना आ जाएगा y upon minus plus वो एक 1 आ जाएगा, ये आ जाएगा 1 अपॉन 0। जब ये 0 हो गया तो इसका मतलब है कि सवाल जो है यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, इसका no solution में आएगा। कैसे, तो ये बताता हूँ मैं थोड़ा सा यहाँ करके, ठीक है। देखिए पहले हम x के सोल्यूशन करने के लिए हम इन दोनों को लेना पड़ेगा। तो देखिए x upon कितना हो जाएगा 21 माइनस का इक्वल टू 1 अपॉन 0, तो क्रॉस कर दीजिए, तो देखिए इससे गुना हो जाएगा x into 0 equal to -21। जब यही 0 हो चुका है तो सवाल ही ख़त्म हो जाता है। फिर अब फिर हमने क्या लेना होता है y upon 1 equal to 1 upon 0। देखिए ये तो y को ही 0 कर रहा है, ठीक है, तो सवाल ही ख़त्म हो जाता है, यानी 0 हो जाएगा तो कैसे सवाल ही नहीं हो पाएगा। तो हम लिख सकते हैं इसका no solution, यानी इसका कोई हल नहीं है, इसका वास्तविक मूल्य नहीं है, यानी इसका कोई हल, ठीक है, नहीं है। तो आप अगर इतना भी लिख देते हो ना तो आंसर आ जाता है, आपको पता यहीं से लग जाएगा। अगर जीरो हो जाता है तो it mean to सवाल यहीं पे खत्म हो जाता है, ठीक है। आया समझ में सवाल? बहुत ईजी मेथड है, जब मैं पढ़ता था तो ये मेरा फेवरेट हुआ करता था, ठीक है, और इसमें बहुत ही आसानी से जो है आंसर क्लियर दिख जाता है। चलिए ये क्वेश्चन समझ में आ ही गया होगा अच्छे से। अगर आप इसको चाहे मल्टीप्लिकेशन मेथड, यानी आप उसको चाहे विस्थापन विधि लगाओ चाहे आप विलोपन विधि लगाओ, आपका आंसर यही आएगा, ठीक है ना। इसलिए आप कन्फ्यूजन नहीं होना है। मेथड तीन मेथड है हमारे करने का, ये सिलेबस के रिगार्डिंग मैं करवा रहा हूँ, ठीक है, तो ये ज़रूरी है, आप ये कन्फ्यूज़न नहीं होना। मेथड आपको तीनों जो है बहुत ही अच्छे हैं, सबका जिस मर्जी मेथड से आप कीजिएगा आंसर आपका वही आएगा, ठीक है। इसलिए हर मेथड जो मेथड है उसको सीखने की आवश्यकता है आपको। चलिए देखते हैं इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन क्या है। दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हो, हमारा दूसरा क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए 2x plus, ठीक है, y is equal to 5, यही है ना क्वेश्चन, ठीक है। और ये 3x plus 2y is equal to कितना है, 8, ठीक है। अब इसको क्योंकि आप इक्वल में है तो माइनस प्लस में गलतियां हमेशा होती रहेगी, तो इस बात पे आप ध्यान रखना कि इसको सही क्रम में कर लीजिए, 2 फ्रॉम 1 एंड 2 से, ठीक है। तो ये प्लस वाई हो जाएगा इक्वल टू 5 ओ माइनस 5, ठीक है, और यहाँ जाएगा 3x plus 2y minus 8, ये है। तो आप आपने क्या करना है यहाँ पर देखिए, ये x के लिए, ये x के लिए हो गया, ये y के लिए हो गया, ये 1 के लिए हो गया, तीनों चीज़ मैंने लिख लिया। अब हमने क्या करना है, इसके साथ इसको, इसके साथ इसको मल्टीप्लिकेशन करना है, तो -8, ठीक है, इंटू 2, ठीक है। अब बीच में माइनस रहता है क्योंकि आपको पता है ना मैं x को एलिमिनेट कर रहा हूँ, सॉरी मैंने गलती कर दी, क्योंकि x को अगर हम एलिमिनेट कर रहे हैं तो इसके साथ गुना होगा, सॉरी ये गलती हो रखी है, ठीक है, क्योंकि हमने x को एलिमिनेट करना है तो इसको इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे और फिर इसको इसको, तो क्या हो जाएगा 2 इंटू -5, ठीक है। अब हमने क्योंकि y को एलिमिनेट करना है तो y को एलिमिनेट करने के लिए क्या करेंगे, इसके साथ इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे 3 इंटू -5, ठीक है, और बीच में माइनस। अब देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 इंटू -8 हो गया। अब हमने क्या करना है, जब हमें 1 ले और 1 का हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो इसको हम ढक देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसके साथ इसको मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है, तो क्या होगा 3 इंटू 1 माइनस इसके साथ इसको हो जाएगा तो 2 इंटू 2, ठीक है। तो इस तरह से जो होगा क्वेश्चन हमारा होगा, ठीक है। नहीं यहाँ 2 आएगा, सॉरी ये उल्टा मैं कर रहा हूँ, 2 2 से इधर आएगा 2 2, ठीक है, 2 2 इधर आएगा और इधर आएगा 3 इंटू 1, ये मैंने गलती कर दिया है, ठीक है। ये थोड़ा सा गलती हो गई थी क्योंकि मैं यहाँ इसके साथ मल्टीप्लिकेशन होगा, ये रूल रेगुलेशन यही कहता है, जैसा रूल है उसी पे कीजिए, थोड़ा सा हो गया था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप कीजिए इसको सोल्यूशन, एक्स अपॉन कितना हो जाएगा -8 प्लस 10, ठीक है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और y equal to कितना होगा -15 प्लस 16, ये 2 जा 16, इसका हो जाएगा 1/4 माइनस 3, माइनस कीजिए कितना जाएगा x/2, इसको कीजिए 1 और इसका क्या जाएगा 1/1। अब देखिए इसका सोल्यूशन करना कितना ईजी हो गया ना, x upon 2 is equal to 1/1, तो x into 1 is equal to 2 into 1, तो x बराबर कितना आ गया 2 आंसर, ठीक है। अब y कैसे होगा, ठीक है, y upon 1 is equal to 1/1, तो इसको कीजिएगा तो 1 is equal to 1, तो हमारा जो आंसर है बहुत ही आसान तरीके से आ गया, x बराबर आ गया 2, y बराबर 1। देखिए दोस्तों ये मेथड जो है ना बहुत ही आसान मेथड है, ठीक है। मैंने पहले भी कह चुका हूँ कि ये मेरा फेवरेट हुआ करता था, काफ़ी मुझे अच्छा लगता था, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बहुत ईजी तरीका से हमें आंसर पहले ही पता लग जाएगा कि भाई कि आंसर है क्या और क्या आ रहा है और क्या आना चाहिए, ठीक है। ओके, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे होगे, ठीक है। अब देखो क्या, हमेशा बुक में हमेशा कहता हूँ बुक कॉपी निकाल लिया करो यार, साथ में करें मन करेंगे मजा आएगा, ठीक है। सवाल करने में तब मजा आता है तो दोनों करते हैं साथ में, ठीक है, चाहे यूट्यूब पे पढ़ो चाहे जहाँ मर्जी से पढ़ो, लेकिन मज़ा तो यही है कि साथ में करते हैं तब समझ में आता है, ठीक है। अगर साथ में करोगे तो आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा और आपको अच्छा भी लगेगा कि भाई मैं जो है अपने गुरु से ज़्यादा जल्दी कर लिया हूँ, तो आपको खुशी भी मिलेगी। तो इसलिए हमेशा कॉन्फिडेंस मेरे साथ रखिए कि आप मेरे से पहले कीजिए, ठीक है। अगर गलतियाँ होती है तब जाके देखिए कि भाई गलतियाँ मैंने कहाँ किया है। तो ये क्वेश्चन देखिए इस फॉर्म में है, लेकिन मैं इस फॉर्म से कभी सोल्यूशन नहीं करता हूँ, ये तो आपको पता ही होना चाहिए, क्योंकि हमने इसको सही करना लेना है फ्रॉम 1 एंड 2 से, ठीक है। तो हमने इसको 1 बना देना है और इसको 2 बना देना है, क्योंकि इसको हमने बनाना है सिंपल फॉर्म में, क्योंकि हम एक को ढकते हैं तो पता ही है आपको -20 और यहाँ 6x minus 10y, ठीक है, और यहाँ आएगा -40, ठीक है। तो इस तरह से जो हमें क्वेश्चन करना है। अब देखिए क्या है, अब हमने x लिख लिया यहाँ, यहाँ y लिख दिया और यहाँ क्या किया हमने 1 लिख दिया, तीन चीज़ें मैंने लिख लिया। अब क्या होता है, हमने अगर हमें x को सोल्यूशन करना है तो इसको ढकना है, यही मैं बताया था ना। तो इसको मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, -5, ठीक है, -40, ये हो गया। अब इसको क्लियर कर दीजिए, -10 इंटू -20, ये थोड़ा लंबा लंबा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको लीजिए, इसको ढक दीजिए, इसके साथ इसको गुना कर दीजिए, 6 इंटू -20, ठीक है, यहाँ आ जाएगा माइनस, इसको इसका हो गया। अब इसके साथ इसको कोई वाई है ना, तो ये ढका हुआ है हमारा, ठीक है, तो ये हो जाएगा 3 इंटू -40। अब इसको हमने ढक देना है तो क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा 6 इंटू -5 और माइनस कितना जाएगा 3 इंटू -10, ठीक है। अब देखिए x upon कितना हो जाएगा दोस्तों, इसका हो जाएगा 200, ठीक है। इसको गुना कर दीजिए, माइनस माइनस तो खत्म हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो गया तो माइनस ही रहेगा 200, ठीक है। 20 और 200, 20 और 200 ही आएगा, ठीक है, 20 और ठीक है। और यहाँ क्या आएगा इक्वल y upon 18 minus 18 12 plus 12 120, ठीक है। और यहाँ क्या आएगा 1 अपॉन -30 प्लस 30, ठीक है। अब इस सवाल में एक चीज़ देख रहे होगे कि ये जो हो गया x बराबर 0 हो गया, ठीक है, 0 में चला गया, y बराबर कितना आ गया, इसको माइनस कीजिएगा, माइनस का 60 आ गया, और यहाँ पर 1 अपॉन 0 आ गया। तो इसका मतलब है सवाल तो यहीं पे ख़त्म हो रहा है, तो हम इसको लिख सकते हैं ये सवाल में जो है मेनी सोल्यूशन है। क्यों? क्योंकि इसमें ये भी 0 है, ये भी 0 है, तो आप कह सकते हो मेनी सोल्यूशन, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर जो होगा मेनी सोल्यूशन में आएगा, यानी इसका अनेक हल है। क्या है दोस्तों, इसका अनेक हल है, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ 0 हो चुका है, आप करके दिखाओगे भी फिर 0 ही आएगा, तो आंसर जो है यहीं पे हो जाएगा, इसका अनेक हल है। तो ये आप समझ में आया, बहुत ही आसान तरीका होता है, आंसर हमें पहले ही पता लग चल जाता है। अब चलिए देखते हैं इसका फोर्थ क्वेश्चन क्या है। फोर्थ क्वेश्चन आप जैसे देख रहे हो वो ये है, ठीक है। तो x minus 3y minus 7। थोड़ा सा क्वेश्चन मैं हमेशा इसलिए कहता हूँ कि आप ना कभी भी मेरे साथ किया करो तो बुक रखा करो, क्या पता मैं भी गलत कर रहा होगा, तो ये मुझे बता सकते हो आप, ठीक है। अरे बता नहीं सकते कमेंट तो कर सकते हो कि सर आपने गलती कर रहे हो यहाँ पर, कि आपने सवाल गलत लिख लिया है, ठीक है, क्योंकि मेरे पास एक ही बार जो भी मैं करता हूँ एक ही बार करता हूँ, मुझे दूसरा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। रूल तो यही है, देखिए यही चीज़ हमने फिर से किया, तीन जगह हमने लिख दिया। अब हमने क्या इसको x के लिए बना लेते हैं, ठीक है, और इसको y के लिए, इसको 1 के लिए, हो गया। अब देखिए हमने अगर x को एलिमिनेट करना है तो x को हमने ढक लेना है, तो इसको इसको मल्टीप्लिकेशन कीजिए, तो -3 इंटू -15 माइनस इसको सब कीजिए -3 इंटू -7, ठीक है। यहाँ पर जो सवाल गलतियाँ दोस्तों होता है वो बच्चों को माइनस मार देता है बच्चों को, क्योंकि माइनस अगर आपको समझ नहीं रहेगा तो 100% आप गलत कीजिएगा ही। अब इसमें क्या करना है, हमने इसको ढकना है, ठीक है। अगर इसको ढकिएगा तभी आगे सवाल जो होगा आगे निकलेगा, ठीक है। तो इसको हम ढक के क्या करेंगे, क्योंकि y को हमने करना है एलिमिनेट, तो इसको ढकेंगे। अब इसको करेंगे तो 3 इंटू -7, ठीक है। अब इसके साथ इसको क्या कर दीजिए, -1 1 इंटू -15, ठीक है। तो ये हो गया। अब हमने क्या करना है, क्योंकि हमने अब 1 का लेना है तो इसको हमने ढक लेना है। अब इसको ढकेंगे तो क्या करेंगे हम दोस्तों, इसके साथ इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ठीक है। तो इसमें ये रूल होता है कि इसको इसको मल्टीप्लिकेशन कीजिए, तो 1 इंटू -3, 1 इंटू क्या हो जाएगा -3, और यहाँ जाएगा माइनस, अब 1 इंटू -3 हो गया, अब इसके साथ इसको तो 3 इंटू -3, ठीक है, तो ये हो गया। अब हमने क्या करना है, x अब सोल्यूशन करने हैं, 15 45 यानी 45, लेकिन प्लस का 45 क्योंकि माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, माइनस 21 21, वाई अपॉन क्या हो जाएगा यहाँ देखिए कितना आ जाएगा 27 माइनस का और प्लस 15, ठीक है, और यहाँ क्या आएगा 1 अपॉन -3 प्लस 9, ठीक है। सवाल देखिए बहुत आसान से हो जाता है, कोई खास नहीं, इसको माइनस कीजिए कितना जाएगा 4 24, ठीक है, इसका कितना आ जाएगा y upon 5 यानी 6 माइनस 6, तो यहाँ कितना आ जाएगा 1 अपॉन 6। तो सवाल देखिए बहुत आसान तरीके से हो जाता है, क्योंकि मैंने कहा ना सिर्फ आपको करने का तरीका सही, आपको गाइडलाइंस होना जरूरी है, क्योंकि बच्चे देखो वही सीखते हैं जो गुरु सिखाते हैं, बच्चे अपने नॉलेज से नहीं सीख लेते हैं, ठीक है, तो गुरु भी अच्छे होने चाहिए। देखिए हो गया, क्रॉस कर दीजिए, 6x equal to 24, तो x equal to क्या हो जाएगा दोस्तों 24 अपॉन 6, 4 आ गया, तो x बराबर कितना आ गया 4। अब y कैसे निकालेंगे हम, वही y upon -6 equal to 1 upon 6, तो 6 y equal to -6, तो y equal to 6 upon 6, cancel out, minus का 1, तो कह सकते हो कि x बराबर हमारे पास कितना आ गया 4, y बराबर -1। तो इस तरह से जो है हमारा सवाल कंप्लीट हो गया। कोई प्रॉब्लम थी, कोई नहीं समझ में आया तो आप मुझसे पूछ सकते हो। क्वेश्चन जो दोस्तों है बहुत ही आसानी से निकल जाता है अगर आपको रूल रेगुलेशन पता हो तो। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो है दूसरा है, ठीक है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। ये क्वेश्चन जो है क्योंकि इसमें बोला गया ये for which a value of a b does the following pairs of line equation have to infinity number of solution. अब यहाँ इन्फिनिटी नंबर ऑफ सोल्यूशन दे दिया है, तो चलिए दिखवाता हूँ इस क्वेश्चन को कैसे करना है, कंफ्यूजन नहीं होना है। पहले तो सवाल हम उतारते हैं, इसमें यह है 2x plus 3y equal to 7, यही है ना, हाँ। उसके बाद a minus B ये x के लिए है, प्लस a plus b, ठीक है, ये y के लिए है, और उसके बाद क्या है इक्वल टू क्या है 3a, ठीक है, प्लस b minus 2, ये है। अब इस सवाल को सोल्यूशन करना भी कोई टफ कार्य नहीं है, सिर्फ आपको समझ होना चाहिए, ठीक है। इसमें बोला है क्या कि जब इसमें बोला इन्फिनिटी नंबर ऑफ सोल्यूशन, जब इन्फिनिटी है तो सिंपल सी बात है, हमने जो है 3.2 किया है। देखिए मैंने कहा ना सवाल उन्हीं में से होता है, लेकिन आप कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है। इस 3.1 में आप जिन बच्चों ने किया है उनको ईजी से हो जाएगा। अब देखिए 2 अपन क्या हो जाएगा, इसको हमने ए माइनस बी लेना है, ठीक है। ये हो गया, ये हमारा इसके लिए होगा 3 अपॉन क्या आएगा दोस्तों, ए प्लस बी, और ये होगा 7 upon 3a plus b minus 2, ठीक है। बहुत सवाल आसान है, कोई खास नहीं है। आप देखिए क्या करना है, हमने इसको इसको क्रॉस करने हैं, फिर इन दोनों करने हैं, ठीक है। तो देखिए इसको इसको करते हैं, पहले हम इसको हम भूल जाते हैं, पहले इन दोनों को करते हैं। तो देखिए पहले हम ले लेते हैं 2a minus b equal to 3a plus b। आप इसको क्रॉस कर दीजिए आपस में, तो 2a plus B, ठीक है, और इसका कितना हो जाएगा, ठीक है, यहाँ हो जाएगा 3 इक्वल टू लीजिए ए माइनस बी, ठीक है, दिख रहा है आपको, सही से हो रहा है। अब 2a plus 3b equal, oh sorry 2b 3a minus 3b। अब इसको ले आइए 2a plus 2b, ठीक है, माइनस 3a plus 3b। अब देखिए क्या है, ये b भी है तो प्लस हो जाएगा, इक्वल टू 0 रखिए, इसके प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा इसके साथ कीजिए माइनस, तो माइनस ए हो जाएगा प्लस 5b, तो ए इक्वल टू कितना होगा 5b, ठीक है। ये हमारा इक्वेशन एक बन गया। अब जब इक्वेशन हमारा ए बन गया, देखिए आंसर नहीं आया है, ए बराबर 5b आया है, तो b का आंसर b हमें तभी पता लगेगा जब हम b का आंसर निकालेंगे। तो तभी तो मैंने कहा था, तभी तो मैंने इसको दो पार्ट कर लिया था, ठीक है। अब जो है इसको और इसको हम करेंगे, तो क्या लिखेंगे, 3a plus b equal to 7 3a plus b minus 2, ये हो गया। क्रॉस कर दीजिए इसके साथ, a plus b equal to 7 3a plus b minus 2, ये हो गया। तो देखिए 7a plus 7b equal to 7 21, नहीं नो नो सॉरी ये इसके 3 आएगा, मैं भी ना 9a हो जाएगा यहाँ, ठीक है, मैंने गलत लिख दिया था, 3 से जाएगा ये, और यहाँ क्या हो जाएगा प्लस 3b minus 6। अब इसको इधर ले आइए, 7a plus 7b minus 9a minus 3b plus 6। अब सोल्यूशन करना है हमने, इसको इसको माइनस कीजिए, कितना आएगा, 2 आएगा माइनस का, इसको कीजिए कितना आएगा, प्लस का 4b plus 6, equation 2 बन गया। अब एक चीज़ तो आप कर सकते हो ना कि a का वैल्यू जो है पार्ट b में रख सकते हो, यानी a का वैल्यू हम क्या कर सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं, लिखेंगे a का वैल्यू पुटिंग इन 2 में, तो a का वैल्यू कितना है, -2 into 5b plus 4b plus 6, तो कितना जाएगा 10, plus 4b equal to O plus 6, ठीक है। जब यहाँ तक क्वेश्चन हो गया है तो आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए ये माइनस है, प्लस कीजिए तो माइनस का 6b हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसमें माइनस हो गया और ये प्लस 6 है, तो 6b equal to कितना आ जाएगा दोस्तों, 6, ठीक है। तो 6 हो गया। जब यहाँ पर हो गया है तो सवाल अब रह नहीं गया, सवाल तो क्लियर हो चुका है कि b का आंसर जो होगा 6/6 कैंसिल आउट, तो b बराबर कितना आ गया, 1 आ गया, b बराबर 1। जब b बराबर 1 आ गया तो जब आप इसमें अप्लाई कीजिएगा, यहाँ पर देखिए अप्लाई कीजिएगा, यहाँ पर a equal to 5 into b, 1 यहाँ रखिएगा क्योंकि b का वैल्यू 1 है, तो a बराबर 5 हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर तो आ गया इसका मतलब, तो a हमारा कितना हो गया, a हमारा हो गया 5 और b हमारा हो गया 1। तो इस तरह से जो है आंसर इसका आ गया। कोई डाउट कोई प्रॉब्लम तो आप पूछ सकते हो, कोई खास नहीं था क्वेश्चन, ठीक है ना, इसी तरीका से था, ये तो मैंने इधर कर दिया है तो आप कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। इसका बी आंसर है और आसानी से सवाल जो है हो गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो इसी का पार्ट है, सेकेंड पार्ट है, ठीक है। वो तो पहला पार्ट था, ये सेकेंड पार्ट है। इसमें देख सकते हो 3x जो है हमारे पास plus y equal to 1 है, ठीक है। और दूसरा जो है 2k, ठीक है, माइनस 1 का x और क्या है प्लस k minus 1, ठीक है, y equal to क्या है हमारे पास 2k plus 1। सवाल यही है, ठीक है। अब इसमें भी वही करेंगे, 3 अपॉन 2k minus 1 और दूसरा क्या होगा, दूसरा जो होगा बराबर में रख लीजिए, कोई बात नहीं, 1 अपॉन k minus 1 और दूसरा क्या होगा 1 अपॉन 2k plus 1। यही सवाल है। अब हमने पहला यही करना है, पहले क्रॉस कर देना है। तो इसमें 3k minus 1 equal to 1 2k minus 1, ठीक है। तो 3k minus 3 equal to 2k minus 1 हो गया। अब देखिए सबको इधर ले आइए, 3k minus 3 minus 2k plus 1। अब क्या हो जाएगा दोस्तों, ये जो है माइनस हो जाएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा k equal to, ये माइनस हो जाएगा क्या आ जाएगा, यहाँ पर रखिए माइनस का ही, ठीक है, माइनस का 2, क्योंकि इसके इसको किया तो किया गया, इसको किया तो ये आ गया। तो आप कह सकते हो k equal to कितना आंसर आ गया 2। सवाल कोई मुश्किल नहीं होता है, सिर्फ करने का और सही तरीका आपको नॉलेज हो। जब सही तरीका और नॉलेज होगा तो सवाल जो है ऑटोमेटिक आसान तरीका से हो जाएगा। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन जो है, इसका थर्ड है। थर्ड पार्ट में क्या है देख लेते हैं।
क्वेश्चन आप देख सकते हो लिखा हुआ है solve the following pairs of line equation by the substitution and cross multiplication method. पहले तो यहाँ सब्स्टिट्यूशन मेथड पूछ लिया है, फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यानी इसमें सब्स्टिट्यूशन यानी विस्तार, इसमें हमने क्या किया है, इसमें विस्थापन विधि पूछ लिया है और इसमें ब्रजखंड विधि पूछ लिया है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन कैसे किया जा सकता है। तो सबसे क्वेश्चन देखिए क्या है, थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें दो पार्ट पूछा हुआ है, तो हम तो आज जैसे CBSE है क्वेश्चन उसी बेस पे हम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो रूल है सो तो रूल है, रूल के खिलाफ हम थोड़ी जा सकते हैं। तो 3x + 2y equal to कितना है हमारे पास 4, यही क्वेश्चन है, क्योंकि इसने सब क्या बोला है, सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो चलिए एक को हम बनाते हैं, उसको दूसरे में पुट करते हैं, लेकिन 1 हो गया और ये 2 हो गया फ्रॉम 2 से। तो 3x equal to 4 minus 2y, तो x equal to कितना जाएगा 4 माइनस 2y upon 3, ये हो गया। अब क्या करना है, x की वैल्यू किस में रखना है, वैल्यू पुटिंग इन 2 1 में, ठीक है, 1 में हमने रखना है इसको। तो देख लीजिए x है ना, तो 8 into 4 minus 2y upon 3 plus 5 equal to 5y 9। छोटी मोटी गलतियां करोगे तो हमेशा मुसीबत में पड़ जाओगे। आप इसको मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, 32 माइनस 16y, ये हो जाएगा 15, ठीक है, y 27 27, ये हो गया। देखिए मैंने क्या किया, इसको मल्टीप्लिकेशन कर दिया, इसको साथ इसको कर दिया, इसको कर दिया, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या हो गया, 32 minus 16y plus 15y minus 27 equal to 0। मैं इधर ले आया हूँ। अब इसको मल्टीप्लिकेशन कीजिए, माइनस कीजिए तो माइनस का y, ठीक है, इसको कीजिए माइनस तो कितना आएगा, प्लस का 5, तो y equal to कितना आ गया 5। एक आंसर देखिए आ गया, ठीक है। अब इसको किसी में भी पुट करिए, y की वैल्यू पुटिंग इन 3 में कर दीजिए। ये 3 क्वेश्चन था क्योंकि हमने इसको बनाया था ना, अभी जरूरत नहीं थी तो हमने नहीं लिखा था, अब जरूरत पड़ गई तो हम इसको 3 ले लिया, ठीक है। तो एक्स कितना हो गया 4 into minus 2 into 5 upon 3, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा 4 माइनस 10 अपॉन 3, तो कितना जाएगा माइनस का 6 अपॉन 3, 3 2 ज़ा 6, ठीक है। तो y equal to कितना हो जाएगा दोस्तों माइनस, ठीक है, माइनस कितना आ गया हमारा, आ गया -2। तो इस तरह से जो आंसर हो जाएगा x बराबर हमारा हो जाएगा x बराबर -2। देखिए मैं यहाँ y लिख रहा हूँ, x है दोस्तों, ये x है, ठीक है, y नहीं है, ठीक है। x बराबर -2 हो गया, y बराबर 5 आंसर।
ठीक है, ये आंसर आपका बन गया। ये तो था सब्स्टिट्यूशन मेथड, लेकिन इसने क्या बोला है कि इसी क्वेश्चन को आपको जो है क्रॉस सेक्शन मेथड यानी ब्रजखंड विधि द्वारा करना है। यही क्वेश्चन थर्ड ही है, ठीक है, क्वेश्चन सेम है लेकिन इसको मेथड उसने पूछ लिया है, दो दो मेथड। अब देखिए एग्जामिनर है, जैसे मर्जी पूछेगा आपको करके दोगे तभी पूरे नंबर देंगे, नहीं तो भाई वो क्यों नंबर देने वालों में से है, ठीक है। तो ये हमारा है 4। तो आपको पता है ना, इसको हम लेते हैं 1 2 लेते हैं। आपको पता है हम क्या करते हैं, पहले तो सही क्रम में करते हैं, फ्रॉम 1 एंड 2 से, ठीक है। देखिए मैंने कहा है जो भी मेथड आप यूज़ करोगे ना, आंसर तो आपका वही आना है जो आता है, ठीक है। आंसर का कोई डाउट नहीं रहती है, आंसर तो वही होता है। अब ये हो गया तो सही फॉर्म में कीजिए पहले, 8x + 5y - 9, 3x + 2y - 4, यही है ना। अब देखिए आपको पता है ना कि इसको मैं तीन भागों में बांट देता हूँ, जो है सो है। अब देखिए अगर हमने x, ये x होता है, ये y होता है, ये 1 होता है। अगर x को एलिमिनेट करना तो x को ढक लीजिए, तो इसके साथ इसको गुणा कीजिए -4 - 4, ये हो गया। अब इसको साथ इसको कीजिए 2 इंटू -9, ठीक है। अब इसको y को ढक लीजिए, तो कैसे y को ढक लेंगे तो हम कैसे मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो इसको मल्टीप्लिकेशन करने के लिए हमने हमेशा दिमाग याद रखना कि दिमाग बहुत ही ज़रूरी है, जिसके पास दिमाग है वही आगे कुछ कर सकता है। तो इसके साथ क्योंकि हमने क्या किया है, इसको हमने ढका है, ठीक है, तो इसके साथ इसको कर दीजिए 3 इंटू -9। अब इसके साथ हमारा हो गया, तो इसके साथ इसको कर दीजिए -8 इंटू -4। अब देखिए, अब इसमें बच्चे, इसमें भी कंफ्यूज बच्चे कर जाते हैं, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं करना है, ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा, तो 8 इंटू 2 माइनस, ठीक है, क्योंकि इसको हम ढक चुके हैं ना, तो ये रह जाएगा, तो कीजिए 3 इंटू 5 हो गया। अब जो है देखिए इसमें पता है क्या, मुझे ये मेथड बहुत अच्छा इसलिए लगता है, इसका आंसर डायरेक्ट दिखता है, ठीक है। 18 प्लस 18 यहाँ पर आएगा y equal to -27 और प्लस 8 चौक 32, यहाँ आएगा 1 16 माइनस 15, ठीक है। तो देख ही सकते हो कि प्रॉब्लम क्या है, सवाल जो है हमारा आ चुका है। x upon कितना हो जाएगा -2, y upon कितना हो जाएगा 32 यानी 5, यहाँ आएगा 1 अपॉन 1, ठीक है। देखिए कितना आसानी से अब लग रहा है कि -2 होगा और y है, तो इसमें ये क्वेश्चन, ये मेथड जो है बहुत आसान है, ठीक है ना। तो अगर आपके CBSE में है तो इस मेथड को प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीख लेना कोई पाप नहीं होता, ठीक है। तो x minus 2 equal to 1 upon 1, तो x equal to क्या हो जाएगा -2 आंसर। अब उसी तरह से हमने क्या करना है, y क्या करना है, y upon 5 equal to 1 upon 1।
5, तो x की आंसर जो हो गया वो सॉरी y, ठीक है, x बराबर आ गया -2, y बराबर आ गया 5। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग था, बहुत मज़ेदार था, आपने भी देखा होगा, बहुत ही मज़ेदार तरीके से आप भी कर सकते हो प्रैक्टिस करोगे तो। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। A part of monthly hostel charges is a fixed and remaining depend on the number of day one has a taken food in the meals. The when the student A take the food from 20 days, C has to pay off 1000 as a hostel charges where a student B who is a takes food of 26 days pay off 1180 rupees as the hostel charges. Find the fixed charges and cost of per day. देखिए दोस्तों, क्वेश्चन कोई मुश्किल नहीं है, अगर क्वेश्चन आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन जो है बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको समझने की जरूरत है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या है और क्या कहना चाहता है। तो सबसे पहले तो हम क्वेश्चन देख पढ़ ही लिए हैं, तो इसमें क्लियर बोल दिया गया है कि हमें दो चीजें पता करना है, fixed charge and a cost of food per day. तो वही लिखेंगे। देखिए क्वेश्चन चौथे का फर्स्ट में क्या है, ठीक है। क्वेश्चन दोस्तों मुश्किल नहीं होता, सिर्फ करने का तरीका होना चाहिए। पहले तो यही लिखेंगे हम कि फिक्स्ड चार्ज क्या होगा, फिक्स्ड चार्ज हमारा 1 रुपया होगा। और क्या दूसरा पूछ रखा है हमसे, ठीक है, cost of food per day, ठीक है, पर डे पूछा हुआ है ना, यानी पर दिन क्या होगा, वाई ही होगा, जनरल सी बात है, एक एक्स होगा दूसरा वाई ही होगा, तभी तो सवाल बनेगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोलता है, अब यहां पर समझने की बात है। देखिए उसने कुछ उल्टा पुल्टा बात है इसमें नहीं बोला, इसलिए बोला कि जब वो लेता है depend on the number of day, ठीक है, 20 डे लेता है तो उसको इतना पे करना पड़ता है। तो एक तो हमारा फिक्स ही रहेगा, तो x plus क्या हो जाएगा, 20 डे ले रहा है तो y equal to 1000 हो गया, कोई मुश्किल नहीं था। क्वेश्चन 1 था। और फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसने दूसरा कोई बोला है, क्वेश्चन में क्या बोला है कि 26 डे लेगा तो फिक्स तो x ही रहेगा दोस्तों, 26 इक्वल टू 1180, ये 2 बन जाएगा। क्वेश्चन दोस्तों बनाना बहुत मुश्किल नहीं है। और दूसरी बात इसमें ये क्वेश्चन बोला है कि भाई जो भी मेथड आपको अच्छे से आता है वो कर लीजिए। तो आपको तो पता है कि अगर हमारे पास एक्स एक्स बचा हुआ है तो जनरल सी बात है मैं एलिमिनेशन मेथड यूज ही करूंगा, यानी जो है हम मेथड यूज करूंगा, ठीक है, मेथड जो होगा मेथड 2 यूज करूंगा मैं। क्यों मेथड 2 यूज इसलिए करूंगा क्योंकि मुझे एक्स एक्स मिला हुआ है, ठीक है। तो लिख लीजिए इसको, x plus 20 y equal to 1000, ठीक है, यहां जाएगा x plus 26 y equal to 1080 rupees, ठीक है। तो देखिए क्योंकि यहां पर देखिए माइनस है तो यहां पर हम लिखेंगे सब्सट्रैक्ट करने पर, यानी घटाने पर, पर, ठीक है, घटाने पर लिखना बहुत जरूरी है, नहीं तो आप एग्जाम में गलत कर देंगे, या सब्सट्रैक्शन करने पर। माइनस कर दीजिए, माइनस कर दीजिए, ये कैंसिल आउट, माइनस 6y। अब इसको कीजिए कितना आएगा 180। ठीक है, आसान है लेकिन माइनस का cancel out, minus minus 6y equal to 180। तो y equal to कितना आएगा दोस्तों 180 अपॉन 6 30। तो y equal to कितना आ गया 30। ठीक है, देखिए यानी पर डे जो है हमारा फूड का चार्जेस निकल गया। देखिए दोस्तों कितना आसानी से मैंने कर दिया ना, सिर्फ मैंने कहा ना करने का तरीका आपको सही पता होना चाहिए। आप y की वैल्यू जो है, वैल्यू पुटिंग इन 1 में कर दीजिए, ठीक है, 1 में कर दीजिए, x plus 26y equal to 1000। ठीक है, 1000 आ गया, तो x plus 26 into 30 equal to 1000। तो कितना आ जाएगा देखिए 18 8 0 18 6 7, तो कितना आएगा, इसको माइनस कीजिए 20 1000। नहीं नहीं हमने गलती कर दिया, हम देखिए क्वेश्चन जो है हमने इसको लिख लिया और यहाँ 20 आएगा, सॉरी यहाँ 20 आएगा, वही गड़बड़ हो रहा है, वही सोच रहा हूँ 6 आएगा 600। देखिए मैं इक्वेशन ये लिखना था, बाकी पार्ट लिख लिया, लेकिन 20 हमने 26 उठा लिया, गलत हो जाता है ना ये छोटी छोटी बातें। ठीक है, इक्वल टू 1000, तो x equal to कितना आ जाएगा 1000 माइनस 600। ठीक है, तो x equal to कितना आ गया 400। तो ये तो चार्जेस हो गया। तो आपको पता लग गया कि फिक्स जो चार्जेस थी, ठीक है, फिक्स जो हमारा चार्जेस है, ठीक है, वो चार्जेस कितने हैं दोस्तों, फिक्स चार्ज, ठीक है, फिक्स चार्जेस जो हमारा है वो हमारा 400 है। ठीक है, और फूड की जो पर डे लग रही है वो कितनी लग रही है, वो लग रही है आपके 30 रुपीज़ पर डे के हिसाब से। तो इस तरह से जो है हमारा आंसर बहुत ही आसान तरीके से आ गया। ठीक है, कोई डाउट थी, कोई प्रॉब्लम था तो आप पूछ सकते हो, शायद आपको डाउट ही नहीं रहेगा क्योंकि सवाल समझाने का तरीका ही इस तरह से है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हो लिखा हुआ a fraction become 1/3 when 1 is subtract from to the numerator and it's become 1/4 when to 8 is added to be a denominator, find the fraction। तो दोस्तों बहुत इजी है, इसमें अंश और हर की बात की गई है। ठीक है, नोमिनेटर जो है हमारा अंश है और डोमिनेटर जो हमारा हर है। तो चलिए हम देखते हैं क्या है क्वेश्चन में। ये सेकंड क्वेश्चन है, फोर्थ का सेकंड क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें देखिए अंश कितना है, अंश यानी नोमिनेटर, ठीक है, नोमिनेटर जो है एक्स है और हर जो है डोमिनेटर है जो वाई है। ठीक है, ये पहले तो हमने एक्स वाई लिख लिया, तो इसका भिन्न जो यानी फ्रैक्शन क्या बनेगा, भिन्न बनेगा x upon Y, जिसे हम कहते हैं हिंदी में भिन्न, ठीक है। भिन्न क्या बनेगा इसका, ये बन जाता है। कोई मुश्किल है, कोई डाउट है तो बताओ। अब इसमें बोला है कि 1/3 तब बन जाता है is a subtract from to the nominator. देखिए 1/3 कब बनता है, जब हम नोमिनेटर में एक माइनस कर दे, यही बोला है ना कि subtract from the nominator 1 is, तो नोमिनेटर हमारा ऊपर वाला है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो क्या होगा x minus 1 upon y is equal to 1/3, यही बोला है ना, ठीक है। इसको पूरा कर दीजिए, 3x minus 3 is equal to y, इधर ले आइए 3x minus y minus 3, equation 1 बन गया। कौन सा मुश्किल था? कहते हैं ना क्वेश्चन सिर्फ आपको देखने में बहुत ही टफ लगता है, लेकिन करना बड़ा आसान है। अब देखिए क्या बोला है कि बिकम 1/4 तब बनता है जब add to the denominator, 8 add कर देते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है कि फंक्शन जो है तब बन जाता है वो 1/4 जब हम डोमिनेट जो होता है यानी जिसके हमारा हर है उसमें हम क्या करें, 8 जो है ऐड कर दें, तो 8 ऐड कर दिया तो 1/4 बन गया। अब हमने क्या करना है, क्रॉस कर देना है इसको। देखिए तो ये 4x is equal to y plus 8, तो 4x minus y is equal to minus 8, equation 2 बन गया। सवाल हो गया। अब इसमें क्या करना है, देखिए अब सवाल में देख रही होगा कि एक बात तो आपको जनरली यहाँ पर नजर आ रहा होगा, वो नजर क्या आ रहा है कि यहाँ पर y जो है खाली है, ठीक है। तो हमारे लिए जो है इसमें हम मेथड जो होगा मेथड 2 यूज करेंगे। 2 यूज का मतलब होता है एलिमिनेशन मेथड। क्यों? क्योंकि हमारा यहाँ y खाली। देखिए दोस्तों सवाल करना आप पे डिपेंड करता है कि आप यहाँ पर कितना तेज दिमाग यूज करते हो, ठीक है। आपको वहां पर देखना होगा कि सवाल हम कैसे कर लें कि हमारे लिए आसान हो जाएगा। अब देखिए इसमें माइनस माइनस है तो हम यही लिखेंगे सब्सट्रैक्ट करने पर या घटाने पर, ठीक है। ये हिंदी इंग्लिश में मैं इसलिए कराता हूँ कि कोई भी बच्चे को कोई तरह का डाउट ना रहे, ठीक है। मैं दोनों जो है हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे आसानी से कर लें, ठीक है। मैं तो सिर्फ पर्पस यही है कि आप लोग अच्छे से कर लो, अदरवाइज कुछ नहीं है, ठीक है। देखिए कैंसिल आउट, ये माइनस है ये प्लस है, तो माइनस का है एक्स, ठीक है, ये प्लस है ये माइनस है, तो 5 6 7 8 यानी प्लस का 5 यही है। तो x देखिए माइनस है, माइनस उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस, तो 5। कोई मुश्किल था? नहीं था। अब हमने क्या करना है, x की वैल्यू किसी में पुट कर दीजिए, 1 में करना है 1 में कर दीजिए, 2 में करना है 2 में कर दीजिए। तो हम लिखेंगे x की वैल्यू पुटिंग इन इन 1 में, चलिए 1 क्या है तो 1 ही पुट कर देते हैं। तो 1 क्या है 3x minus 3, ठीक है, सॉरी y minus 3। छोटी मोटी गलतियां करके ना अच्छा नहीं होता, ठीक है। तो देखिए क्या आ गया हमारे पास, x की वैल्यू आई थी ना 5, तो 3 इंटू 5 x की था ना, हाँ, माइनस y minus 3। तो अब क्या होगा, 15 माइनस 3 माइनस वाई, तो इसको माइनस कर लीजिए, कितना 12 आ गया, इक्वल टू माइनस वाई, तो y equal to कितना आ गया दोस्तों 12। अब हमें पता है कि भिन्न क्या है, यानी फ्रैक्शन क्या हमारा बना था, x upon Y बना था ना, यानी फ्रैक्शन यही बना था ना। तो देखिए x की वैल्यू कितनी है हमारे पास, देखिए 5, और y की वैल्यू कितना है 12। तो ये इस फॉर्म में बन गया आंसर। कोई मुश्किल था? ठीक है, कोई डाउट था तो पूछ सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, देख सकते हो। क्वेश्चन जो है हमारा 5/12 आसानी से आ गया, क्योंकि भिन्न हमने एक्स वाई बनाया था पहले ही, देख सकते हो यहाँ पर हमने यहाँ पर बनाया था एक्स अपॉन वाई फ्रैक्शन भिन्न बनाया था, तो हम इसी तरह से यहाँ अप्लाई कर दिया है, क्योंकि जैसे हमने बनाते हैं वैसे ही हमें अप्लाई करना होता है, ठीक है। कोई डाउट? ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन ये बोलता है कि yes score of 40 mark in the test, getting a 3 mark of the each right answer and lose 1 mark of each or wrong answer. Had a 4 marks has been awarded to the each correct answer and 2 marks have reduced for the each incorrect answer. The yes would we have to the score of 50 marks. How many questions were there in the test? Question देखिए कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको समझने की जरूरत है, ठीक है। तो ये मार्क्स की बराबर है, तो हम सबसे पहले तो यही लिखेंगे कि भाई करेक्ट कितनी थी और राइट और जो रॉन्ग थी वो क्या थी। तो यही क्वेश्चन इसी बेस पे बनेगा। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, क्वेश्चन फोर्थ का ये थर्ड पार्ट है। लेट माना कि जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर के लिए, राइट आंसर के लिए आंसर बराबर एक्स, और जो उसको रॉन्ग आंसर के लिए जो करेक्शन होती है रॉन्ग के लिए, तो रॉन्ग के बना लीजिए रॉन्ग आंसर के लिए, यानी सही के लिए ये सही के लिए है और ये गलत के लिए है, ठीक है। तो ये y बन गया, बन गया ना y। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है, 40 मार्क्स कब लेता है वो, जो 3 each of the right answer के लिए 3 नंबर उसको मिलता है, तो यहाँ पर 3x हो जाएगा। और क्या बोला है आगे, 1 लूज कर दिया जाता है, यानी काट लिया जाता है नंबर जब उसका गलत होता है। तो कितने के बराबर था वो, 400 के, सॉरी 40 नंबर के, ठीक है, 40 नंबर का। तो क्वेश्चन एक बन गया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दूसरा में क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि 4 mark has been awarded for the correct answer, awarded किया गया है ना, तो 4x in plus की बात कर रहा है। अगर 2 mark has been reduced for the incorrect answer तो 2y हो जाएगा। तो इसका कितना टोटल मार्क्स मिला है, 50।
ठीक है, तो इस तरह से जो है क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाएगा। देखिए अगर चाहते हैं तो इसमें से कॉमन भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर 2 कॉमन दिख रहा है मुझे, तो कॉमन निकालना समझदार बच्चों की निशानी है। ठीक है, जो बच्चे समझदार है कॉमन निकाल के छोटा सवाल बना लेते हैं। ठीक है, 2y, sorry यहाँ पर क्या मैं लिख रहा हूँ, ये 2 होगा, ये नहीं होगा क्योंकि 2 तो हमें निकल गया ना, तो ये कहाँ से आ जाएगा, ये है। अब देखिए ये 2 जो होगा इसको 50 को डिवाइड करेगा 2 से, तो 25 आ जाएगा। तो क्वेश्चन हमारा क्या बन गया, 2x minus y equal to 25। ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा कितना बन गया, ये तो 2 था, अच्छा 2 ये नहीं था, 2 इसी को बना लीजिए क्योंकि हमने इसको इसी को आगे सोल्यूशन किया है तो यही बनेगा। अब देखिए क्योंकि इसमें देखिए x x जो है मुझे खाली फॉर्म में दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि हम यहाँ मेथड जो है थर्ड ही बहुत ईजी है, नहीं सेकेंड ईजी है, सेकेंड मेथड लगाएंगे। तो एलिमिनेशन मेथड यहाँ लगाने जा रहे हैं हम, विस्थापन विधि। तो विस्थापन विधि बहुत ही आसान होता है। ठीक है, सब्स्टिट्यूशन से नहीं, विचलन विधि। ये तो हिंदी इंग्लिश बड़ी कंफ्यूजन करती है कौन सी मेथड किसका नाम है, एक तो हिंदी। ठीक है, तो आप देखिए क्या है इसमें, दोनों माइनस फॉर्म में है तो क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे घटाने पर, घटाने पर यानी सब्सट्रैक्ट करने पर। ओके, तो देखिए ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस, तो ये हो जाएगा कैंसिल आउट, ये हो जाएगा माइनस कीजिए तो x आ जाएगा माइनस का। ठीक है, और इधर कितना आ जाएगा, माइनस कीजिए 5 15 ना, तो ये हो जाएगा 30 और 15 आ जाएगा, वो भी माइनस का, तो माइनस माइनस कैंसिल आउट, वो x बराबर कितना आ गया 15। ये क्या आ गया, देखिए करेक्ट हम आंसर, सही आंसर के लिए उसको 15 उसने क्वेश्चन किया है सही। अब गलत कितना किया है तो इसको किसी भी क्वेश्चन में डाल दीजिए, x का वैल्यू पुटिंग इन किसमें रखिएगा, 1 में, तो चलिए रख देते हैं 1 में ही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो ये 3x minus y equal to 40, तो x का आया ना 3 इंटू 15 माइनस वाई 40, तो 30 माइनस y equal to 40, तो माइनस वाई इक्वल टू कितना जाएगा 40 माइनस 30, तो कितना जाएगा y equal to, ये कितना आएगा, देखिए गलत हो रहा है ना, मैं वही सोच रहा हूँ, मैं जल्दबाजी में ना हमेशा गलती कर जाता हूँ। यहाँ 45 आएगा क्योंकि 15 3 या 15 45 होता है। ठीक है, 45 आ गया, तो यहाँ माइनस है, यहाँ पर आएगा 5, माइनस का 5। ठीक है, तो ये छोटी मोटी गलतियां रह जाती है, तो ध्यान दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि 3 5 से 45 होता है, तो ये मिस्टेक किया था मैंने, तो 45 से माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो y equal to 5। ठीक है, ये तो हो गया इसको गलत आंसर के लिए। टोटल क्वेश्चन कितने हुए फिर, टोटल टोटल क्वेश्चन कितने हमें यही पूछा गया था ना, टोटल प्रश्न कितने थे, टोटल प्रश्न कितने होगा दोस्तों? टोटल प्रश्न करने के लिए आपको 20 क्या करना पड़ेगा, 15 प्लस 5 यानी 20। टोटल क्वेश्चन कितने थे, 20। तो इस तरह से जो है सवाल खत्म हो गया बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। आप अपना जो है ऐसे ही किया कीजिए क्वेश्चन, साथ में कोई गड़बड़ी हो, कोई प्रॉब्लम हो तो ध्यान से करेगा तो नहीं होगा, क्योंकि मैं भी थोड़ा जल्दबाजी कर जाता हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम रहती है, ठीक है, क्योंकि मैं डायरेक्ट कर रहा होता हूँ क्वेश्चन, कोई मेरा वो हेल्प नहीं रहती है तो हल्की गलतियाँ हो जाती है। चलिए देखते हैं जो हमारा इसका अगला चौथा क्वेश्चन है क्या कहता है। चौथा क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत ही ईजी है। Place A and B are 100 kilometre apart on a highway. One car started from A and another from a B at the same time. If the car travel in the same direction at different speeds, they meet in a 5 hours. If they are travel toward to each other, they are meet in the 1 hours. What are the speed of the two cars? ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन में कोई गो नहीं बोला है, कह रहा है कि ए और बी ने 100 किलोमीटर तैयार चलना है, ठीक है, 100 किलोमीटर उसमें तय करना है। वन जो होता है, ए जो होता है बी से सेम टाइम पे दोनों चलते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्पीड पे, 5 घंटे के बाद ये दोनों मिलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि एक there meet 1 hour, what is the speed. अब इसमें हमें दोनों गाड़ियों की स्पीड पूछ लिया है कि दोनों गाड़ी जो है किस स्पीड से चले हैं जो इनका जो है मिलेंगे। तो देखिए कुछ भी नहीं है, लेते हैं क्वेश्चन फोर्थ का जो है फोर्थ पार्ट ही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा आप कि लेट माना, ठीक है, कार जो है कार ए का स्पीड क्या होगी x और कार बी का स्पीड y, ये बन गया। अब इस देखो ए और बी दोनों कितना किलोमीटर तैयार करते हैं 100, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बन जाएगा डायरेक्टली कि x plus y equal to 100 ले रहे हैं ना, तो 100 ले लिया मैंने। अब जो इसमें उन्होंने बोला है कि स्पीड यानी मीट ऑफ 5 घंटा के बाद मिलते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब दोनों ही मिल रहे हैं, ठीक है, दोनों ही मिल रहे हैं ना, तो 5 घंटे के बाद दोनों मिल रहे हैं, तो उसी बेस पे हमें क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोलता है, तो यानी 5x minus 5y equal to 100, यही बोलना चाहता है ना। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि दिन में सारे में कॉमन जो है 5 है, तो 5 निकाल लेते हैं, तो x minus 5, ठीक है, यहाँ पर y, ठीक है, इक्वल टू 100, तो x minus y equal to 100 upon 5 40, तो x minus y equal to 40, ये क्वेश्चन 2 बन गया। अब देखो इसमें x y जो है खाली है, तो हम थर्ड मेथड यूज करेंगे, method use by second, third नहीं करेंगे क्योंकि इसमें करेगा, ठीक है, इसलिए तो बहुत आसानी से हो जाएगा। X plus y equal to 100, देखिए दोस्तों, आपको लग रहा होगा ना कि बहुत ही सवाल ये है, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों, ये सवाल बहुत ही आसान सब होते हैं। ये लंबे लंबे स्टेटमेंट्स होते हैं, लंबे लंबे स्टोरी दिया होता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो आप भी क्या करते हो, कंफ्यूजन में ही घूमते रहते हो। नहीं, कंफ्यूजन में नहीं घूमना है, आपने क्वेश्चन को, मेन टॉपिक को पहचानना है, और टॉपिक तब पहचान पाओगे जब आपको अच्छे गुरु मिलेंगे। चिल्लाने वाले, शोर करने वालों से कुछ नहीं होता है, सिर्फ समझने वालों से समझिए, ठीक है। टेंशन से कुछ नहीं होता दोस्तों, जिंदगी है तो टेंशन तो रहती ही रहती है, और जिसको कामयाब होना है उनको हर चीज़ से जूझना ही पड़ता है। समझे बात को? तो ये बात हमेशा याद रखिएगा, जो शांति मन से और दिमाग से करेगा वही कामयाब होगा। आपने हमेशा देखा होगा जब इंसान पे बोझ पड़ती है ना तो झुक जाता है। जैसे आपको पता है बहुत सारे पेड़ पे आम लग जाती है ना तो पेड़ जो होता है झुक जाता है। हमें या नहीं, हम की भावना रखना है, हमने सिर्फ रखना है कि हम कर सकते हैं और करेंगे। तो इसमें देख लीजिए बहुत ही आसान तरीका यहाँ दिख रहा है। यहाँ पर ऑलरेडी प्लस माइनस में है तो हमें क्या लिखेंगे, एडिशन करने पर, ठीक है, यानी जोड़ने पर, ठीक है, क्योंकि जब ऑलरेडी माइनस प्लस में तो कैंसिल आउट कर दीजिए, 2x बना दीजिए इसको, दोनों को प्लस कर दीजिए, कितना आ जाएगा 140, ठीक है, 140। नहीं यहाँ पर 20 आएगा, मैंने गलती कर दिया, देखा, 5 दूनी 10, ठीक है, 20, यहाँ 20 है, ठीक है। देखिए छोटा मोटा गलती लगता है, मैंने कहा ना कि मेरा डायरेक्ट वो नहीं होता कि मैं सब कुछ मैं करके रखा रहता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं जब भी करता हूँ आपके सामने डायरेक्ट करता हूँ, ठीक है। वो तो थोड़ा सा होता है कि मुझे स्टॉप इसलिए करना पड़ता है कि मुझे चेंज करने होते हैं क्वेश्चन को, तो इसमें कोई बात नहीं दोस्तों। देखिए कहते हैं ना, आप बच्चे बन के करोगे ना, बच्चे को दिमाग के समझ के करोगे तभी, कहते हैं ना किसी को समझाना है तो पहले उसके जैसा बन के देखो, तब समझ में आता है कि उसको क्या तकलीफ होती है, ठीक है। कि कहते हैं ना कि एक लड़की का दर्द लड़की ही समझ सकती है, उसी तरह जो क्वेश्चन करता है उसे क्वेश्चन ही समझ सकता है, जो बच्चे करते हैं उनको ही एहसास होता है कितना मुश्किल उनको लगता होगा। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो इसमें कितना हो गया दोस्तों, 1/20/2 कैंसिल आउट, तो जो हो गया 60, तो इस बराबर 60 होता है कि मैं आप लोग से बात करता रहता हूँ, इसमें से थोड़ा सा मिस्टेक हो जाती है। अब हमारा क्या है, x की वैल्यू जो है हम किस में रखेंगे, किसी में रख दीजिए वैल्यू, पुटिंग इन 1 में ही रख दीजिए, कोई बात नहीं, 1 में ही रख दीजिए। तो यहाँ पर क्या है 60 है ना, तो 60 प्लस y upon 100, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन ये है ना, तो मैंने 100 रख दिया यहाँ पर और y ये हो गया। तो क्या हो गया दोस्तों, y is equal to 100 minus 60, तो x equal to कितना आ गया 40। तो देखिए जो कार होगा ना, कार ए की जो इसमें स्पीड होगी कितनी होगी, 60 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, 60 होगी ठीक है, 60 होगी इसको प्रति किलोमीटर घंटा। ठीक है, कार की स्पीड होगा 60 किलोमीटर घंटा और दूसरा का जो होगा कार बी का स्पीड जो होगी वो कितनी होगी, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो इस तरह से जो है आंसर आ गया, कोई मुश्किल नहीं था, बहुत ही आसान तरीका से हुआ है। अगर आप देखोगे तो बहुत ही आसान से था। सिर्फ ये जो था मैंने काटने में 5 2 10 आता था तो मैंने यहाँ पर 4 कर दिया था जल्दबाजी में। ठीक है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, अदरवाइज सवाल जो था बहुत ही आसान तरीका से हो गया। चलिए, मिस्टेक करना भी कोई कहते हैं ना, जो गलती करता है वही सीखता है। ठीक है, लेकिन मुझे नहीं करना चाहिए था, ये पता है मुझे, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा हो जाता है। आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, देख लीजिए। अगला क्वेश्चन कहता है the area of the rectangle get is reduced by 9 square unit if the length is reduced by 5 unit and the breadth is increased by 3 unit. If we are increasing the length by 3 unit and breadth 2 unit, the area is increasing by the 67 square units. Find the dimension of the rectangle. ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही इजी है। इसमें पहले तो हमें पता होना चाहिए कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है। ठीक है, इसका x into Y होता है, आपको पता होगा तो स्क्वायर, ठीक है, x into Y. तो हमने यही लेना है कि डायमेंशन पूछा है ना, तो हम पहले लेंगे लेंथ एंड ब्रेथ लेंगे। ठीक है, ये जो क्वेश्चन हमारा है फोर्थ का फिफ्थ पार्ट। ठीक है, तो हम लंबाई x लेंगे और चौड़ाई। ठीक है, लंबाई लेंथ एंड ब्रेथ। ठीक है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको लेंथ एंड ब्रेथ के चक्कर में। ठीक है, x and Y ले लिया। ठीक है, आपको पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगल लेंथ इनटू ब्रेथ, यही होता है ना, x into Y. अब यहां पर क्या कहा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में कि reduce by a 9 square unit, तो इसमें जो है हमारा x y minus 9, reduce बोला है ना, तो ये करेंगे। अब उसमें क्या बोला है कि रिड्यूस बाय the 5 unit. ठीक है, लेकिन लेंथ में जो है 5 यूनिट हम जो x में हम क्या करें, रिड्यूस कर दें। ठीक है, रिड्यूस बोला है ना, हाँ रिड्यूस बोला है, और इंक्रीज कर दे 3 यूनिट, तो इंक्रीज का मतलब प्लस होगा। तब तो सोल्यूशन कीजिए एक्स वाई माइनस 9, ठीक है, क्योंकि इक्वल टू 2xy हो जाएगा, यहाँ इसको कीजिए प्लस 3x हो जाएगा, माइनस 5x minus 15। ठीक है, पता लग गया ना मैं इसको क्रॉस कर रहा हूँ इसके साथ। ये छोटी छोटी बातें तो आपको आता ही होगा, इतना भी आप नहीं हो। ठीक है, इससे कैंसिल आउट कर दीजिए, क्योंकि माइनस देखिए इधर आके माइनस होगा तो माइनस घट जाएगा, तो यहाँ गया minus 9 equal to 3x minus 5y minus 15। ठीक है, अब ये इधर चला जाएगा तो 3x minus 3y, oh sorry 5 minus 15 plus 9, तो क्या हो जाएगा 3x minus 5y। ठीक है, माइनस कर दीजिए तो माइनस का 6, इक्वेशन एक बन गया।
अब इसमें आगे बोला है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है, देखिए इसमें ये बोला है if we are increasing the length of 3, देखिए एक्स वाई जो रहेगा वही रहेगा लेकिन 67 रहेगा इसमें, ठीक है। तो आगे बोला है कि 3, देखिए लेंथ ऑफ 3 यूनिट यानी इंक्रीज कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, तो x plus 3। और क्या बोला है, ब्रेथ is a 2 unit, यानी if we are increasing the length by 3 unit and breadth, दोनों को बढ़ा ही देना बोला है, तो x plus 2 ही बोला है, y plus sorry. तो जब बोला है बढ़ाने तो बढ़ा ही दिया, तो इंक्रीजिंग हो जाता है 67 यूनिट, तो सबने 67 यूनिट ले लिया है, ठीक है, इंक्रीजिंग हो जाता है। तो चलिए देखते हैं x y minus 67 equal to, इसको कर दीजिए इसके साथ एक्स वाई, ये हो जाएगा plus 2x plus 3y plus 6, ठीक है, यही होगा ना। अब ये cancel out, 2x plus 3y, ठीक है, तो इधर जाएगा क्या जाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है कोई मिस्टेक हो रहा है। उसमें जो बोला गया था, इसमें बताया गया था कि अगर हम 9 यूनिट रिड्यूस किया जाए यानी कम, लेकिन मैं देखा यहाँ पर प्लस होगा, क्यों? क्योंकि इसमें बोला है क्वेश्चन में कि इंक्रीजिंग बाय 6 यूनिट यानी प्लस आएगा यहाँ, ठीक है। ये प्लस जो होगा प्लस 6 हो जाएगा, प्लस 6 ये प्लस भी जाएगा, क्या जाएगा माइनस, तो 67 हो जाएगा। तो 2x plus 3y कितना रहेगा दोस्तों, माइनस 61। तो ये हमारे क्वेश्चन क्या बनेगा 2, ठीक है। तो ये बात जरूरी थी क्योंकि क्वेश्चन भी थोड़ा सा जल्दबाजी में नहीं करना चाहिए। इसमें लिखा हुआ increasing by 67 square unit, increase हो जाएगा तो बढ़ेगा तो प्लस ही रहेगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर माइनस इसलिए हुआ था क्यों? क्योंकि इसमें रिड्यूस की गई थी, तो रिड्यूस का मतलब था कम करना, इंक्रीजिंग का मतलब बढ़ा देना। तो आप कंफ्यूजन नहीं होना है, छोटी छोटी बातें जब मैं कंफ्यूजन हो रहा हूं तो आपको ये बताना मेरा फर्ज बन जाता है, क्योंकि जो गलतियां यहाँ होती है तो ये गलतियां करेंगे तभी आप सीख पाओगे कि गलतियां क्या हो रही है। अब इसमें देखना ये है बच्चों कि अब देखिए दोनों में से कोई भी मैचिंग नहीं कर रहा है, ठीक है। तो जो मर्जी मेथड कीजिए, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप देखिए इसको लिखिएगा इक्वेशन 1 बाई 1, इक्वेशन 1 को आप क्या कीजिए 2 से मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, एंड इक्वेशन 2 को 3 से, तो क्या बन जाएगा इसमें देखिए, डायरेक्ट मैं कर रहा हूँ क्योंकि जगह की थोड़ी प्रॉब्लम है। तो इसको देखिए, इसको जो है हमने किससे बोला है 2 से, इक्वेशन 1 को हमें 2 से करना है, तो क्या आ जाएगा 6x minus 10, sorry 10, देखो y लिख रहा हूँ, ठीक है, y minus कितना जाएगा 12, ठीक है, ये हो गया।
और दूसरा देखिए इक्वेशन हमारा बन गया। अब इसी के साथ इसको कर देते हैं क्योंकि आप इतना तेज हो ही चुके हो। अब इसको हमने 3 से बोला था ना, 3x plus 9y minus 3 3 3 18 183, ठीक है। एक मिनट, 3 1 3, कहते जब गलतियां होती हैं तो लोग बड़े समझदारी से आगे करते हैं, ठीक है, कहीं गलती ना हो जाए। 6 10 12, ठीक है, 3 से किया 3 6 9, ठीक है। अब इसमें हम सब क्या करेंगे, घटाने पर इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, सब्सट्रैक्ट करेंगे। ओके, सब्सट्रैक्ट करेंगे हम इसको, माइनस प्लस कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ 19y हो जाएगा, ठीक है, माइनस का यहाँ हो जाएगा, ठीक है, प्लस का कितना आएगा, 12 माइनस कर दीजिए 1 हो जाएगा, ठीक है, इसको यहाँ रखिए 7 1, ठीक है, ये आ गया। तो 19y equal to कितना हो जाएगा, 171। तो y equal to देखिए कितना, 171 को 19 से काटिए, ठीक है, किससे कट सकते हैं, देखिए दिमाग लगाइए, देखिए जब तक लगाइएगा दिमाग नहीं तो बात कैसे बनेगा, ठीक है। तो देखिए किसके टेबल में आ सकता है, देखते हैं 9 के टेबल में, 1 9 है ना, 9 से करके देखते हैं, 1 99 81 1 9 10 कर 5 13 14 15 17 171, 9 से कट रहा है, ठीक है। देखिए आ गया ना आंसर, जब कीजिएगा सही तो आंसर भी आएगा सही, ठीक है। आप जो है इसको किसी भी क्वेश्चन में पुट कर दीजिए, ठीक है, पुटिंग इन 2 में रख देते हैं, 1 में रखते हैं क्योंकि 1 छोटा है, ठीक है, इसमें 1 में रख देते हैं। तो 3x जो आएगा -5 इंटू 9 माइनस 6, तो 3x minus 45 45 minus 6, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस कर दीजिए, कितना हो जाएगा, कीजिए, तो ये हो जाएगा हमारे पास, मैं यहाँ कर रहा हूँ, माइनस कर दीजिए, कितना हो जाएगा, इसको -6 करेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, हाँ, तो जाएगा 3x minus, तो यहीं कर लेते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है, इसको आगे यहीं बढ़ा देते हैं, तो यहाँ हो जाएगा 3x minus 51, तो 3x equal to कितना जाएगा 51, तो x equal to कितना जाएगा दोस्तों 51 अपॉन 3, तो 3 से काट 3 1 जा 3 4 5 यानी 3 7 7, तो हमारा आंसर आ गया x equal to कितना आ गया 17 और y equal to आ गया हमारा पास 9। तो इस तरह से जो है हमारा सवाल आ गया, लेंथ और ब्रेथ जो है आंसर निकल गया। कोई डाउट कोई प्रॉब्लम तो पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ जो है हमारा ये 5 पॉइंट जो हमारा कितना था ये 3.5 जो है खत्म हो गया। आपने जो Tripan study centre के साथ व्यतीत किया बहुत अच्छा था, ठीक है, हमने दोनों ने मिलकर बहुत ही मजेदार से क्वेश्चन हमने किया और हाँ, ऐसे ही क्वेश्चन करना भी चाहिए क्योंकि दोनों मिलकर करेंगे।